जब भारत विवाजन हुआ और सिंद से लोग यहाँ आए अंजार में रहते थे अभी मुश्किल से पांच साथ साथ हुए थे वो सेटल हो रहे थे और अचानक बहेंकर भूकम पा गया था उस समय लिया अब आप कलपना करिए उनकर क्या हुआ होगा कि एक आफ़त से निकल क जब करके हंदुस्तान आये तो परमात्मा ने दूसरी आफ़त जड़ दी और उसके बाद भी एस समाज शक्ति के साथ आगे बढ़ रहा है अपने आप में सिंदी समाज से बहुत कुछ सिखने जैसा है बहुत कुछ सिखने जैसा है और पूरे देश को इस सिंदी समाज की जो शक्ति हैं आत्म बल पर संकटों से जूजने की संकटों से उभरने की फिर एक बार जीवित हो करके जीजान से जूजने की अपने आप एक अजूप और परंपरा का दूप से सिंदी समाज परिश्रमी समाज है बहुत महनब करने माला समाज है कितना ही धनी परिवार क्यों न होगा लेकिन वोह भी कोई न कोई परिश्रम करता रहता है को एश्रो आराम की दुनिया में फिसल जाने वाला समाज नहीं है और यह जो उसके गूण है यह गूण अगर बचे रहेंगे पीडी दर पीडी इन गूणों की विर्यासत अपने बच्चों को मिलती रहेगी तो सिंदी समाज को कभी संकट नहीं आने वाला कोई संकट उसको जुका नहीं शकता कितनी भी भैंकर समस्य है एक और उसको जुका जेकर आज कभी सिंदी परिवार में जाता हूँ तो मेले पास्ता और पीजा के एत हासपर चलते हैं तो उनार भुण बिट्रे भुणा नहीं थाल ना है तो पकवान कौन खिला गया आप सोचिए एक चला जा रहा है मेरे सिंद्री पड़िवारों में से ये सब चीजें लस्ट हो रही है क्या ये हमारी जिमेवारी नहीं है कि हम इन विरास्त को बचाएं मैं कई बार मेरे मित्रों से कहता हूं को है अंदामाद में कभी तो सिंद्री फूर्ड फेस्टिवल करो हो ये नरे इंद्र सारी दुनिया को फुलाता है लेकिन वो सिंद्री खाना नहीं करता है क्या है